हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Gavya Classes में। आज हम लोग सिक्स टू एट के टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे। इससे पहले वन टू फाइव के टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं वो मेरे चैनल पे जाके उस वीडियो को ज़रूर देखिए। आज हमारा पॉइंट है सिक्स टू एट का सब्जेक्ट क्या है, क्या मेरा स्टडी टाइम होगा, किस तरह से हम इसको अरेंज करेंगे ताकि हम 130 क्रॉस कर सकें। मेरा सिक्स टू एट में भी टारगेट है कि आपको 130 प्लस हम दिलवा सकें। तो 130 आप कैसे लाइएगा, क्या आपका स्टडी प्लान होगा, किस तरह से आप इसको प्रिपरेशन कीजिएगा ताकि आप 130 प्लस ला सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिक्स टू एट में टाइम ड्यूरेशन क्या है। ढाई घंटे की ही टाइम होती है और क्वेश्चन कितने का होता है, 150 क्वेश्चन होते हैं और मार्क्स भी आपके, नंबर भी आपके 150 के ही होंगे। तो सबसे पहला है सीडीपी। सीडीपी मेरा 30 मार्क्स का होता है। सीडीपी 30 मार्क्स का होता है। 1 टू 5, 6 टू 8 सीडीपी लगभग लगभग इक्वल होते हैं। ये नहीं कह सकते हम पूरा पूरी सेम है, लेकिन लगभग इक्वल है। 90% आप देखें तो दोनों में सेम है। इसमें 10% आपको एक्स्ट्रा कुछ तैयारी करनी होगी। क्यों, उसके पीछे रीज़न है। 1 टू 5 के बच्चे क्या सोचते हैं, वो 1 टू 5 के सीडीपी में हमने थिंकिंग किया, और 6 टू 8 के बच्चे क्या सोचते हैं उस पर हम लोग थिंकिंग करेंगे। तो थिंकिंग पावर पे क्या हो जाता है, 1 टू 5 और 6 टू 8 सीडीपी थोड़ा सा चेंज हो जाता है, ज़्यादा का फ़र्क नहीं होता, एकदम नामात्र के बराबर। उसके बाद इसमें मैथ 30 मार्क्स का होता है, साइंस आपका 30 मार्क्स का होता है, लैंग्वेज 1 30 मार्क्स, लैंग्वेज 2 30 मार्क्स। अब लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 क्या है, ये थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आ रहा है। तो लैंग्वेज 1 जिनका इंग्लिश अच्छा हो वो इंग्लिश ले, जिनका हिंदी अच्छा है वो हिंदी ले, जिनका संस्कृत वो संस्कृत, जिनका बंगाली वो बंगाली। कहने का तात्पर्य है कि जो सा लैंग्वेज आपकी पकड़ 100% श्योर है वो लैंग्वेज 1 आप लीजिएगा। और सेकेंड लैंग्वेज क्या है, सेकेंड लैंग्वेज जिसमें थोड़ा सा कम है, जैसे कि अगर हम हिंदी जान रहे हैं तो इंग्लिश थोड़ा सा क्या हो जाता है, वीक होता है, और क्या करेंगे हम हिंदी फर्स्ट लैंग्वेज ले लेंगे और इंग्लिश को सेकंड लैंग्वेज लेंगे। या किन्हीं का इंग्लिश उतना अच्छा नहीं होता है, संस्कृत अच्छा है तो वो क्या करेंगे यहाँ पे संस्कृत ले लेंगे। तो ये आपके टॉपिक हो गए कि कौन-कौन सा लैंग्वेज हमको लेना है और किस तरह से लैंग्वेज का चयन करते हैं। उसके बाद ये जो क्वेश्चन है आपका मैथ साइंस का पोर्शन, ठीक है, ये टॉपिक आपका 1 टू 5 से बिल्कुल चेंज है। यहाँ पे 6 टू 8 के साइंस और 6 टू 8 के मैथ पढ़ेंगे। तो जो बच्चे एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, जो बच्चे एन को फॉलो कर रहे हैं उनको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। साइंस आपका सिक्स टू एट का एन का जीरोक्स ही क्वेश्चन पूछता है, मैथ में भी थोड़ा सा टर्म्स चेंज करता है, लेकिन सिक्स टू एट का जीरोक्स ही रहता है। इसके बाद इसमें कुछ शिक्षण शास्त्र होते हैं, ठीक है। तो जो शिक्षण शास्त्र होते हैं उस पर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे, उस पॉइंट को भी हम लोग क्या करेंगे, डील करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे आप देखिएगा तो कहीं भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। हम इस पे आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे और हमारा मेन मकसद अब यही रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा हम आपको क्या करें, क्वेश्चन को डील करवाएं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हम सॉल्व करवाएं ताकि आप 130 प्लस ले आएँ। तो जो भी मेरे इस चैनल से जुड़े रहिएगा और इस चैनल को फॉलो कीजिएगा, वो आगे क्या कीजिएगा, इसमें कंटिन्यू आप अपना एग्ज़ाम बेहतर तरीके से दे सकते हैं। हम one to five, six to eight दोनों की तैयारी आपको इसी यूट्यूब चैनल माध्यम से करवाएंगे और क्लियर करवाएंगे। तो जो लोग भी अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और सिक्स टू एट और वन टू फाइव के मटेरियल को आप यहाँ से पूरी तरह से ले सकते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।